नमस्कार प्रिय दोस्तों, परमेश्वर का प्रेम और अनुग्रह आपको मिलता रहे और आप कुशल पूर्वक जीवन व्यतीत करें। दोस्तों, कुछ ऐसी घटनाएँ हमारे प्रतिदिन के जीवन में घटती रहती हैं जो हमारे आपसी संबंधों में तनाव पैदा कर देती हैं। छोटी छोटी बातों को लेकर हम बड़े आपस में लड़ने भिड़ने लग जाते हैं और बात कहाँ से कहाँ तक पहुँच जाती है। लेकिन जब हम छोटे बच्चों को देखते हैं तो सचमुच में उनका मन कितना साफ और निश्चल नजर आता है। मेरे कहने का मतलब यह है कि वे तुरंत आपस के झगड़े को भूल जाते हैं और फिर एक साथ खेलने लगते हैं। और इसका अर्थ यह होता है कि वे तुरंत एक दूसरे को माफ़ कर देते हैं, क्षमा कर देते हैं। क्षमा करना एक विश्वासी व्यक्ति के लिए अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि क्षमा की शुरुआत परमेश्वर की ओर से होती है। इसलिए जितने लोग परमेश्वर को जानते हैं, उन्हें एक दूसरे को अवश्य ही क्षमा करनी चाहिए। दोस्तों, क्षमा वह गुण है जो बिगड़े हुए संबंधों को फिर से जोड़ता है। जी हाँ, जब कभी गलत कार्य संबंधों को बिगाड़ देते हैं, तब क्षमा उन संबंधों को सुधारने के लिए आवश्यक होती है। एक मनुष्य के लिए यह सब कुछ परमेश्वर के अनुग्रह के द्वारा संभव है। क्षमा करने के विषय में प्रभु यीशु ने अपनी मृत्यु से जी उठने के बाद अपने चेलों को बहुत ही महत्वपूर्ण बात कही। आइए हम इस विषय में देखें। यूहन्ना रचित सुसमाचार अध्याय 20 पद 19 से 23 यहाँ इस प्रकार लिखा है। उसी दिन जो सप्ताह का पहला दिन था, संध्या के समय जब वहाँ के द्वार जहाँ चेले थे यहूदियों के डर के मारे बंद थे, तब यीशु आया और उनके बीच में खड़ा होकर उनसे कहा, तुम्हें शांति मिले। और यह कहकर उसने अपना हाथ और अपना पंजर उनको दिखाए। तब चेले प्रभु को देखकर आनंदित हुए। यीशु ने फिर उनसे कहा, तुम्हें शांति मिले। जैसे पिता ने मुझे भेजा है, वैसे ही मैं भी तुम्हें भेजता हूँ। यह कहकर उसने उन पर फूंका और उनसे कहा, पवित्र आत्मा लो। जिनके पाप तुम क्षमा करो, वे उनके लिए क्षमा किए गए हैं। जिनके तुम रखो, वे रखे गए हैं।
यहाँ पर हम एक बहुत ही विशेष बात को देखते हैं दोस्तों, कि प्रभु यीशु अपने चेलों को पवित्र आत्मा का दान देते हैं और उनसे कहते हैं कि जिनके पाप तुम क्षमा करो वे उनके लिए क्षमा किए गए हैं, जिनके तुम रखो वे रखे गए हैं। इसका अर्थ यही हुआ दोस्तों कि अपने शिष्यों के साथ साथ आज हम जितने लोग प्रभु यीशु पर विश्वास करते हैं, हम सबको एक दूसरे के पाप क्षमा करने का अधिकार दिया गया है। और जब हम दूसरों को क्षमा कर देते हैं तो परमेश्वर भी उन्हें क्षमा कर देते हैं। लेकिन यदि हम उन्हें क्षमा नहीं करते तो उनका पाप बना रहता है। दोस्तों, मेरे हृदय को आज भी बड़ी शांति और तसल्ली मिलती है जब मैं उस घड़ी को याद करती हूँ कि मेरे माता-पिता ने अपनी अपनी मृत्यु से पहले हम बच्चों से क्षमा मांगी। हम सबने आँसू बहाते हुए एक दूसरे से क्षमा मांगी और एक दूसरे को माफ़ किया। जी हाँ, प्रभु यीशु का निर्दोष बलिदान हमारे सारे पापों को क्षमा करता है। आवश्यक यह है कि हम उन पर विश्वास करें और जब हम मसीह यीशु के द्वारा क्षमा पा लेते हैं तो ज़रूरी है कि हम भी आपस में एक दूसरे को क्षमा करें। दोस्तों, आज कोरोना संकट के जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, ऐसे में हम उनके लिए प्रार्थना करना ना भूलें जो इसके संक्रमण से संक्रमित हैं और अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं। इनके साथ ही जितने भी डॉक्टर्स, नर्स और स्वास्थ्य कर्मी हैं और जितने लोग इससे बचाव के कार्य में लगे हुए हैं, सभी को परमेश्वर सुरक्षित रखें और उन्हें हिम्मत, साहस और उत्साह प्रदान करें।